तो आज रॉग बहुत बहुत इस पहला रोजा यानि के पहली सेरी एंड अभी चार बज़े हैं अभी जल्दी चाने सेरी करने के लिए रमदान नाम हला है कि आप सब के लीपी और हमारे लीए भी रमजाने बहुत बहुत आहिम महीन होता है और आप मुझार से आज पहला रोजा नहीं था बट्व बज़े मैं सो गाई थी अब ह्याएं भाबावा नियुक्त अब बताया के आज पहली सेरी है तो मैंने बुला चला आज के दिन उठ जाती हूँ क्योंकि मैं उठी थी कर आज बाबन मुझे बताया किसे है पहरी रोजी पूरी मैं मैं मुझे बना रही है तो मैं मुझे लगा कि आज पहरी सहरी है लात्य है प्फूरी कोवरी रूटीन रूहीं कोgg मैं रुजान में रूचाते उसेरी में क्या मपात खातें क्या नहीं खातें खातें क्या उनी क्या सब कोiliar कर एंड्यबिस समय लगाने के लिए तो पहले में सान रडस्टा लगा तो उसके बाद मां को साइच चीज़े दिखाऊंगे तो यह रही फेनी वगएरा अधिनी और पर चाय वगएरा यह साइच चीज़ें हैं मुझे पहाट मैं को साइच चीज़ें हैं मैं साइच है चीज़ें तो नाव जगाने की फेनी होते हैं कि अपर से तुक कि यह से श्री पहाट रिक जोडश présent कि नहीं से कर दो कि पहाट है तारिका में जब आको बता होगी कि किया क्या पसन थे इस तारिका की ब्लॉग आई कर शर्ट को चेकिँ हो जो यफ इसी कुले प्लॉग में सी क्या है तो अभी शे वाप करेंगे है पेलरी सैनल लोजे वालो जाई का टाइम होग्या एएँ शेरी कर लीजिए तो चानर में जारी चारी करने के लिए तो आपको दिखा किती तो आपके कर दो कभी आमनों ने वह सारी सहरी वगरा कर ली है और पुली सहरी वगरा कपिल्ड हो चुकी है अब लगों ने सब कुछ कहा लिया अभी मुझे पानी पहना है पुल्ड ने खाता है और पहनी पहनी कहा थी जब पहनी कहा हूँ ना बहुत कहा है बट भाभी नहीं कहा सकती हूँ कि मेर पेट अब बहुत जादा दर्द था तो इसले मैं तरह कुछ नहीं खा रही हूं अब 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 स्वोस में तुछ नहीं खा पाऊंगी बट इंशाला मैं जाद सब्साद नहीं खाऊंगी अच्छा माम फिर ब्रश बगारा कर दें और फिर बजब नहीं करेंगे नमाग फजल के अजान हो जाती है न तो फिर सोजोंगी एंड तो अब मैंसे खुल गया बात भी पाणी भानी फ्लिड काती है तो हम लोगों फिर पर नहीं पे था प्रकशन सब्सेव एंड वाजिए कियो कि अब इसमें धुक्त ऐंचिकर नहीं बहुत जलदी कर दीते अक्शलि सारी क्योंकि हम बाद था हीं जल्दी कर घुक्यां ईथा यह तो आज पहली से फिर आख मैं इतनी जल्दी कैसे कर लिए अभी जो एको मैं बड़ा शाहरा करूंगी फिर मैं भी वजुगा अभी नहीं कर दो जाओंगी और मैं फजर की नमाज पड़ूंगी मेरी और मेरी पुरी सैमली के तरफ से आप सबको रमजान बहुत-बहुत-बहुत मुबारक हो अपलोगों कैAnnag प् positiv, कुछी कई मनी कन दोख मेरी विया से फेरे, में समय में मजा प्रिज फेरे कि यह अभी बसना जस्ट रेटी नहीं हूँ और कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या करूं क्या नहीं करूं बस मस्जद में एलान हो नहीं वाला है कि रोसे वालों सहरी का टाइम खत्म हो चुका है तो मतलब यह ना एक बैस पार्ट उदा है तो मुझे, बहुत अच्छी लगते है कि 4 ठीक में बार पता कि अजना में रहा हो नहीं करने हत्ma सहरी का टाइम में सहरी का टाइम हो गया है और आप यह स्टाव में कि बच्टारी का टाइम हो चुका है और मेरे हाथ में दर्द हो गिया वाउ बना बना के सुझी गई है तो मैं अपसे तुर्दे बात मिलती हूँ अभी अधान बखरा होने में 10 मिनेट हैं अभी बस में जा रही हूँ नमाज बखरा पढ़ने वजु पढ़ना बखरा करूंगे और फजर की नमाज पढ़ूंगी तो अभी यह थी मेरी आज की सहरी रूटीन मतलब तो अभी जिए मैं चैनल गूना तो मैं सुझा कि आप कुछा केशल हैं अभी जान खर्यार के लिए कर दो लिए बूटीन भी शेयर कर देतीकि मैं सहरी मैं क्या क्या करती हूँ एक इस फोड़े आप्ड़ना रमजान बखरा बहुत मतलब यह है निकल गया था पता भी था पिर मम्मा ने भी जल्बी से माम उटी तो ममा ने तयार बखार करीं साहरे की पर सबस्क्राइब करा ना तो यह अभी जार रहे हूं मैं बस वज़ु अगर नमाज पढ़ने के लिए अब मैं अब अब आपने अपने सुझाइब करती हूं इंशाला मैं आप से अपने नेक्स वाग में मिलूँगी अगर आप लोग ने में चानल को अ जल्दी से बेल आइकन दबादे क्योंकि मेरे रमजान के व्लोग और बहुत अच्छे व्लोग ने वाइले इंशाला मैं आप लोग लिए अफ्टारी रूटीन भी जरूर लेकर आउंगी तो उसके लिए आप लोग के स्टेडियों रहे हैं यानि कालम लोग अफ्टार करे तो इसके विए निशाला मैं आपको वीडियो बनाऊंगी व्लोग बनाऊंगी और मैं उस व्लोग को भी आके साथ जरूर शेयर करूंगी और जब तक के लिए लाफेज